नमस्कार दोस्तों, मैं सतपाल वर्मा एच एस एस अपने YouTube channel SP Talks में आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की वीडियो सेंट्रल गवर्नमेंट एम्प्लॉइज को गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा वित्तीय वर्ष 2022-2023 के लिए जो नॉन प्रोडक्टिविटी लिंक्ड बोनस अर्थात Adhoc Bonus दिया है उसके बारे में है। साथ ही ये भी बता दूं दोस्तों कि ये bonus non productivity linked bonus Chandigarh administration के द्वारा अपने कर्मचारियों को लागू किया गया है। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा 17 अक्टूबर 2023 को नोटिफिकेशन जारी किया गया था, जिसमें सरकार ने, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने अपने सभी ग्रुप सी कर्मचारी और ग्रुप बी वो कर्मचारी जो कि नॉन गजटेड पोस्टों पर काम कर रहे हैं, उन सब के लिए ये नॉन प्रोडक्टिविटी लिंक्ड बोनस देने की घोषणा वर्ष 2022-23 के लिए की है। उसी 17 अक्टूबर दो हज़ार, 2023 के लेटर के अनुसार जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा finance department, department of expenditure, government of India के द्वारा जारी किया गया वो नोटिफिकेशन दिनांक 17 अक्टूबर 2023 का Chandigarh Administration के फाइनेंस डिपार्टमेंट के द्वारा एडॉप्ट किया गया एक लेटर के माध्यम से, जो लेटर Chandigarh Administration ने जारी किया है 7 नवंबर 2023 को, अभी रिसेंटली। इसी दोनों पत्रों को लेकर के मैं आपके सामने आया हूं, क्योंकि Chandigarh Administration के अंदर 1 अप्रैल 2022 से सेंट्रल CivilServiceRules लागू हो गए हैं और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के जो नोटिफिकेशन है 17 अक्टूबर 2023 का बोनस जारी करने के लिए, उसमें ये लिखा है कि जिन कर्मचारियों पर सेंट्रल गवर्नमेंट के सेंट्रल CivilServiceRules लागू होते हैं और वो सारी यूनियन टेरिटरी जिनके ऊपर सेंट्रल CivilServiceRules लागू होते हैं, बोनस दिया जाएगा कर्मचारियों को। कौन से कर्मचारियों को? ग्रुप सी और ग्रुप बी के वो सभी कर्मचारी जो नॉन गजटेड पोस्टों पर काम कर रहे हैं। इसके क्या शर्तें हैं, क्या इसके नॉर्म्स हैं, क्या फार्मूला है, कितने एवरेज एमालुमेंट्स पर यह बोनस मिलेगा, किन परिस्थितियों में मिलेगा, किन किन कर्मचारियों को मिलेगा, इन सभी बातों का ब्यौरा इस वीडियो में आपके साथ मैं डिस्कस कर रहा हूं। देखिए आप अपनी स्क्रीन पर।
ये देखिए दोस्तों, Chandigarh Administration finance department account branch का ये लेटर है जिसका नंबर है seven thousand four one F and P O seven two thousand twenty three sixteen thousand five hundred twenty nine, सोलह हज़ार पाँच सौ उनतीस, और इसकी तारीख है दोस्तों सात ग्यारह दो हज़ार तेईस। Chandigarh Administration ने अपने सभी administrative secretaries, head of department और ऑफिस जितने भी हैं Chandigarh Administration के, सबको ये लेटर भेजा है, जिसका विषय है grant of non productivity link bonus ad hoc bonus to central government employees for the year दो हज़ार बाईस तेईस। क्योंकि Chandigarh Administration के अंदर नोटिफिकेशन नंबर जी एस आर दो सौ तीस ई डेटेड उनतीस तीन दो हज़ार बाईस के द्वारा मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के नोटिफिकेशन के अनुसार सेंट्रल CivilServiceRules लागू कर दिए गए थे। कब से? एक अप्रैल 2022 से। और क्योंकि ये बोनस भी वित्तीय वर्ष 2022-23 का है, अर्थात एक अप्रैल 2022 से लेकर के इकतीस मार्च तक के समावधि एक साल के लिए ये बोनस central government ने दिया है। तो सेम Chandigarh Administration के द्वारा भी जो government of India ministry of finance department of expenditure E तीन ए ब्रांच का जो नोटिफिकेशन निकाला था दिल्ली के द्वारा, O M number seven twenty four two thousand seven E third A dated सत्रह दस दो हज़ार तेईस का, जिसके द्वारा नॉन प्रोडक्टिविटी लिंक बोनस साल 2022-23 के लिए central government ने डिक्लेयर किया था, उसको Chandigarh Administration के द्वारा इस लेटर के माध्यम से, ये जो लेटर मैं आपको दिखा रहा हूँ सात ग्यारह दो हज़ार तेईस का, इसके द्वारा क्या किया, ये एडॉप्ट कर लिया। ये लेटर एडॉप्ट किया गया है कि अब Chandigarh Administration के कर्मचारियों को भी non productivity link bonus central government employee के पैटर्न पर साल 2022-23 के लिए दिया जाएगा, जो कि इक्विवेलेंट ऑफ 30 डेज अमालुमेंट्स होंगे, जो कि 2022-23 की समावधि के लिए काउंट किए जाएंगे। लेकिन ये किन कर्मचारियों पर लागू होंगे? ये केवल ग्रुप सी कर्मचारी और वो सभी ग्रुप बी के कर्मचारी जो कि नॉन गजटेड हैं। ग्रुप बी में कुछ पोस्टें गजटेड हैं और कुछ नॉन गजटेड हैं, तो जो ग्रुप बी की पोस्टें नॉन गजटेड हैं वो और ग्रुप सी के सभी कर्मचारियों को इनको दिया जाएगा।
और ये कैलकुलेशन जो होगी वो किस बेस पर होगी, इसकी एवरेज अमोलमेंट निकाले गए हैं seven thousand. Average emolument seven thousand monthly base के हिसाब से ये बोनस की कैलकुलेशन होगी। अब मैं आपको दिखाता हूँ जो Government of India, Ministry of Finance, Department of Expenditure के द्वारा जो ये नोटिफिकेशन निकाला गया, जिसका नंबर है सात चौबीस दो हजार सात ई तेईस ए, और ये इसकी तारीख है सत्रह अक्टूबर दो हज़ार तेईस। ये जो लेटर है इसमें शर्तें बताई गई हैं, टर्म कंडीशन बताई गई हैं कि ये नॉन प्रोडक्टिविटी जो लिंक बोनस है कर्मचारियों को, सेंट्रल गवर्नमेंट एम्प्लॉय के कर्मचारियों को साल दो हज़ार बाईस तेईस के लिए जो मिलेगा, same to same Chandigarh administration ने भी ये अडॉप्ट किया है और देना मान्य किया है। अब ये कैसे कैलकुलेट होगा, किस तरह किया जाएगा, हालांकि सेंट्रल गवर्नमेंट ने ये भी कहा है कि ये जो Adhoc Bonus की पेमेंट जो है ना, ये उनको भी लागू होगी, किनको, जो कि सेंट्रल पैरामिलिट्री फोर्सेज और आर्म्ड फोर्सेज के कर्मचारी हैं इसी रैंक के, ग्रुप सी और बी के, जो कि नॉन गजटेड हैं, उनको ही लागू होगा। और जिन्होंने कोई दूसरा, जो कि एक तो क्या है कि ये उसमें कवर ना होते हो किसी अन्य प्रकार के बोनस में, या कोई एक्स ग्रेशिया स्कीम उन पर लागू ना होती हो, उन्हीं कर्मचारियों को ये सेंट्रल गवर्नमेंट में लागू होते हैं। Chandigarh Administration में तो ऐसा कुछ नहीं है, इसीलिए सेंट्रल गवर्नमेंट ने अपने लेटर में लिखा है कि ये केवल इन्हीं कर्मचारियों को मिलेगी। अब बात आती है कि ये मिलेगा कैसे, तो वो ये पॉइंट नंबर दो में बताया है, the benefit will be admissible subject to the following terms and condition. निम्नलिखित शर्तों के आधार पर इस बोनस का, नॉन प्रोडक्टिविटी लिंक बोनस का भुगतान किया जाएगा। और वो कैसे किया जाएगा, आप ये ध्यान से सुने इस बात को। केवल वो ही कर्मचारी इसके पात्र होंगे जिन्होंने इकतीस तीन दो हजार तेईस तक कंटिन्यूअस छह महीने की नौकरी कर ली होगी, अर्थात दो, वर्ष दो हजार बाईस तेईस में छह महीने की कंटिन्यू नौकरी और इकतीस तीन दो हजार तेईस के दिन सर्विस में होना जरूरी है। केवल वही कर्मचारी पात्र होंगे। और जिनकी कहने का भाव यह हुआ जिसकी सर्विस छह महीने से कम है इस वर्ष में, उस पर तो लागू होता ही नहीं। और जिसकी सर्विस छह महीने से लेकर के इकतीस तीन दो हजार तेईस तक एक साल पूरा हो जाता है, अर्थात छह महीने के बाद किसी की सात महीने की, किसी की आठ महीने की, किसी की नौ महीने की, इतनी सर्विस या ग्यारह महीने की है, उसको क्या होगा, प्रोरेटा पेमेंट मिलेगी। अर्थात जो अमाउंट कैलकुलेट हो जाएगी वो प्रोरेटा बेस पर महीनों के हिसाब से मिलेगी। कैसे, जितने भी उसने छः महीने से ज़्यादा पूरे साल में सर्विस की है वो काउंट किए जाएंगे महीने को। कैसे? Round off to the nearest number of months. कोई आधा महीना है वो छोड़ दिया जाएगा और पूरा महीना है वो ले लिया जाएगा, जो भी नियरेस्ट होगा। साढ़े छः महीने है किसी के, छः महीने लिए जाएंगे, साढ़े सात महीने हैं तो सात महीने लिए जाएंगे, साढ़े आठ महीने हैं तो आठ महीने लिए जाएंगे। और दूसरी शर्त ये बताई कि इसकी क्वांटम कितनी होगी, जो इसकी राशि है वो किसके बराबर होगी, वो कैलकुलेट की जाएगी नॉन प्रोडक्टिव लिंक बोनस की अमाउंट एक दिन के आधार पर कि एक दिन के अमाउंट निकाल करके उसको कैलकुलेट किया जाएगा। कैसे? एवरेज अमाउंट लिए मंथली सीलिंग दी है सरकार ने सात हजार की। सात हजार से ज़्यादा के कर्मचारी जो हैं जिनके अमाउंट सात हजार रुपये से ज़्यादा है मासिक, उनको लिए जाएंगे सात हजार रुपये। सात हजार से नीचे तो कोई है ही नहीं, सात हजार से ऊपर वाले हैं तो इसलिए सात हजार अमाउंट एवरेज अमाउंट ले लिए जाएंगे। और ये माना जाएगा कि एक दिन का जो है भुगतान वो तीस बटा चार होगा। ये दिन मान लिए ना कि एक महीने में तीस बटा चार दिन का अमाउंट होगी, तो ये तीस दिन के पैसे कितने होंगे, अर्थात सात हजार को तीस बटा चार से तकसीम कर देंगे और तीस से गुणा कर देंगे, क्योंकि ये थर्टी डेज का है। सात हजार को तीस बटा चार से डिवाइड करके एक दिन की अमाउंट आएगी और उसको तीस दिन से गुणा करने पर तीस दिन की अमाउंट आएगी। तो ये अमाउंट निकल के आती है इस कैलकुलेशन से सात हजार multiplied by thirty and divided by thirty point four, ये अमाउंट निकल के आई है छः हजार नौ सौ सात रुपये एट्टी नाइन पैसे, जिसको हम राउंड ऑफ कर लेंगे छः हजार नौ सौ आठ रुपये में। अब बात आती है कि सबको छः हजार नौ सौ आठ रुपये मिलेंगे क्या? नहीं, यहाँ पहले बता दिया सरकार ने कि जिनकी सर्विस छः महीने और एक साल के बीच में होगी उनको प्रोरेटा बेस पर मिलेगी। तो ये प्रोरेटा बेस छः हजार नौ सौ आठ रुपये को बनाया जाएगा, जिसके सात महीने के सात महीने के पैसे, आठ महीने के आठ महीने के, जितनी सर्विस होगी। शर्त यह है कि छह महीने की सर्विस होनी चाहिए तभी पात्र होगा, और वो इकतीस तीन दो हजार तेईस को भी सर्विस में होना जरूरी है, तभी वो पात्र होगा। बाकी उसकी प्रोरेटा बेस पर जितनी सर्विस बढ़ेगी नियरेस्ट मंथ में वो छः हजार नौ सौ आठ रुपये पर मंथ के हिसाब से मान के चली जाएगी। थर्टी डेज की अमाउंट है, थर्टी डेज की अमाउंट, ये टोटल अमाउंट जो है बोनस की अमाउंट है, इस अमाउंट को हम प्रोरेटा बेस पर किसी की जितनी बनती है वो निकाल देंगे।
अब कैजुअल लेबर के बारे में भी बताया गया है कि कैजुअल लेबर जो है उस जो, जो कैजुअल लेबर छः छः दिन हफ्ते में काम करने वाली है उनके लिए 240 दिन का पैमाना रखा गया है तीन साल के लिए। और जिन जो कैजुअल लेबर पाँच डे इन ए वीक पर काम कर रही है, अर्थात वर्किंग डे पाँच हैं, उनके 206 दिन निर्धारित किए गए हैं कैलकुलेशन पर्पस के लिए। और इनकी जो एवरेज अमाउंट लिए हैं वो बारह सौ रुपये लिए हैं। बारह सौ रुपये एक महीने के एवरेज अमाउंट लेकर के, और वही फार्मूला वही है, तीस बटा चार से डिवाइड करना और तीस से गुणा करना। ये इनकी ग्यारह सौ चौरासी रुपये इक्कीस पैसे अमाउंट आती है निकल के, जो कि राउंड ऑफ हो जाएगी ग्यारह सौ चौरासी रुपये बोनस के अमाउंट में। और यदि किसी की कैजुअल लेबर की अमाउंट बारह सौ रुपये से कम है तो उसकी बारह सौ की जगह वो अमाउंट रख दी जाएगी कैलकुलेशन करते वक्त। तो ये टर्म कंडीशन बताई थी। बाकी कुछ और जो शर्तें हैं, किन कर्मचारियों पर, यदि कर्मचारी किस अवस्था में है उसको कैसे लाभ होगा, किस किस को लाभ होगा, इस लेटर के साथ एक अनेक्चर लगाया है सरकार ने, जिसके अंदर पूरी की पूरी डिटेल दी है। वो अनेक्चर ये है, इस पर भी मैं थोड़ा सा आप लोगों के लिए प्रकाश डाल दूं। वो ये है कि पहला क्वेश्चन ये पॉइंट है और ये इनकी क्लैरिफिकेशन भी सरकार ने इसी लेटर में दी है, जो ये सत्रह दस दो हजार तेईस का लेटर मैंने आपको ओएम दिखाया। इसमें क्या कहा कि whether the employees in the following categories are eligible for the benefit of ad hoc bonus for an accounting year। एक जो जिस साल की गणना होनी है वो दो हजार बाईस तेईस के लिए ये कर्मचारी कौन से, वो कर्मचारी जो के टेम्परेरी, प्योरली टेम्परेरी बेस पर, एडहोक बेसिस पर लगे हुए हैं, क्या उन पर भी लागू होगा? और दूसरा वो कर्मचारी जो के रिजाइन कर चुके हैं या रिटायर हो चुके हैं, कब? इकतीस तीन दो हजार तेईस के बाद। इकतीस तीन दो हजार तेईस को तो सर्विस में थे। ये दो प्रकार की बताए कि इन पर भी लागू होगी क्या, तो इसमें बताया कि हाँ, पहली तो शर्त वही है, subject to completion of minimum six month continuous service and being in service as on इकतीस मार्च दो हजार तेईस, कि छह महीने की इसके लिए भी इन दोनों कर्मचारी प्रकार के कर्मचारी जो है इनके लिए भी यही शर्त है कि छह महीने की कंटिन्यू सर्विस और इकतीस मार्च दो हजार तेईस का हाजिर होना जरूरी है, तभी उनको लागू हो गया, अदरवाइज नहीं। दूसरी शर्त बताई इसके लिए, ए, इसके लिए क्या कि हाँ लागू तो हो गया डोको वाला पर, लेकिन उसकी सर्विस में कोई ब्रेक नहीं होनी चाहिए, कंटिन्यू सर्विस होनी चाहिए उसकी, कोई ये नहीं कि स्पेल हो जाए बीच में कोई रिज्वाइन करने के लिए उसको समय दिया गया और ब्रेक हो गया, वो नहीं। और जो रिटायर हो गए उनके लिए क्या कहा, as a special case only उन्हीं आदमियों के लिए, उन्हीं व्यक्तियों के लिए जो के सुपर एनुएशन पे चले गए सेवानिवृत्ति पर या रिटायर हो गए, कैसे, ऑन इनवैलिडेशन, इनवैलिड Pension पे चले गए या मेडिकल ग्राउंड पर, या 31 मार्च 2023 से पहले जिनकी डेथ हो गई वो, लेकिन कैसे, but after completing at least 6 month regular service during the year. ये जो ऊपर कर्मचारी बताए हैं रिटायर हुए हुए या डेथ वाले केस में जो 31 मार्च से पहले चले गए लेकिन उनकी सर्विस 6 महीने की हो रही हो पूरी, तो वो भी एलिजिबल होंगे। किसके लिए? For the Adhoc bonus on prorata basis. Prorate जैसे पीछे बताया ना कि जितने साल जितने महीने की उसकी सर्विस है इस साल के दौरान उसने 6 महीने की करी तो 6 महीने पे तो लागू होगा, लेकिन 6 महीने के पैसे मिलेंगे, अर्थात 6/12 हो जाएगी। 7 महीने नौकरी करी 7/12 हो जाएगी। ये कैलकुलेशन का फार्मूला होगा इन कर्मचारियों के लिए। आगे कहा कि वो कर्मचारी जो डेपुटेशन पर आए हैं, फॉरेन सर्विस पर आए हैं, कहाँ, to state government, UT government, public sector undertaking etcetera on 31 मार्च 2023 को आए हैं, वो कर्मचारी क्या है, वो एलिजिबल नहीं है, क्योंकि उनके जहाँ से वो आए हैं वहाँ पर लागू नहीं है ये बोनस, यदि है तो वो वहाँ से मिलेगा। Employee who reverted during accounting year from deputation on foreign service with the organization indicated in C above, उनके लिए क्या होगा? तो कहा कि the total amount of bonus ex gratia received for the accounting year 2022 for foreign employer and the ad hoc bonus if any due from central government office for the period after reversion will be restricted to the amount due under ad hoc bonus as per this order. जहाँ central government है ये central government employee के लिए, अन्यथा Chandigarh Administration के लिए Chandigarh Administration के लिए है, क्योंकि इस लेटर में पहले ही बताया गया ये किन किन पर लागू होगा। और ये, ये देखिए मैं दिखाता हूं आपको, ये these order will be deemed to be extended, उनको भी लागू कर दिया गया, बढ़ा दिया गया किनके, to the employees of union territory administration which follow the central government pattern of emolument and are not covered by any other bonus और एक्सग्रेशिया स्कीम। क्योंकि Chandigarh Administration ने सेंट्रल गवर्नमेंट का पैटर्न अपना लिया और वहां इन कर्मचारियों पर कोई एक्सग्रेशिया या अन्य बोनस लागू नहीं होता, इसलिए Chandigarh Administration के कर्मचारियों पर ये, क्योंकि Chandigarh Administration ने अडॉप्ट किया है इस लेटर से जो मैंने सबसे पहले आपको दिखाया, ये वाला लेटर 7/11/2023 को, इसीलिए Chandigarh Administration ने इसको अडॉप्ट किया है। आगे जो है कैटेगरी बताई कर्मचारियों की, जो क्वेश्चन किया कि जो एम्प्लॉयज फ्रॉम स्टेट गवर्नमेंट से यूटी एडमिनिस्ट्रेशन में, ये तो थे ना यूटी से स्टेट गवर्नमेंट में गए हैं, उनके लिए प्रोरेटा बेस जितना, क्योंकि Chandigarh Administration में लागू होता है। और ये बताया कि जो कर्मचारी स्टेट गवर्नमेंट से आए हैं यूटी एडमिनिस्ट्रेशन में या पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन में on reverse deputation with central government, तो उनको क्या होगा कि हाँ उनको मिलेगा, क्योंकि Chandigarh Administration में काम किए कर रहे हैं ना वो, जो भुगतान होगा वो भत्ते Chandigarh Administration के मिलेंगे उसको। और आगे वो कर्मचारी जो सुपरएनुएट हो चुके थे लेकिन दोबारा रीएम्प्लॉयड हो गए, क्या उनको भी मिलेगा? क्या रिटायर हो गए थे लेकिन दोबारा नौकरी में आ गए Chandigarh Administration की या सेंट्रल गवर्नमेंट की, क्या उनको भी मिलेगा? तो उसने कहा कि हाँ, सेपरेटली वर्कआउट करना है उनका पीरियड कि कितने दिन उन्होंने रीएम्प्लॉयमेंट करी और टोटल एडमिसिबल कितना है, क्योंकि मालूम उसके हिसाब से होंगे ना। और ये कहा that for reemployment period being restricted to the maximum admissible under Adhoc bonus under these order. तो ये कुछ क्वेश्चन आंसर हैं। आगे बताया कि कोई हाफ पे लीव पर है या ईओएल पर है, तो ईओएल की बताई कि ईओएल शामिल नहीं है या वो पीरियड शामिल नहीं है जो डाइज नॉन कर दिया गया है कि जिसका वेतन नहीं दिया जाना है, वो पीरियड और ईओएल का पीरियड Adhoc bonus के लिए गणना में शामिल नहीं होगा। कि क्या आगे क्वेश्चन कहा कि वो कर्मचारी जो सस्पेंड हो चुके हैं at any time during the accounting year, इस साल के दौरान 2022-23 में यदि सस्पेंड हो गए हैं तो उनके लिए क्या होगा? तो उसने कहा कि सब्सिडीज एंड अलाउंस मिल रहे हैं उन कर्मचारियों को जो सस्पेंड हो चुके हैं, उनको तो नहीं मिलेगा।
सबसिस्टेंस अलाउंस की गणना एमोलमेंट में नहीं की गई, लेकिन ऐसे कर्मचारी जब बहाल होंगे और ड्यूटी पीरियड उनका पिछला ट्रीट कर लिया जाएगा तो उनको उसी हिसाब से बोनस बाद में दिया जाएगा, तब होंगे वो एलिजिबल इसके लिए। और ये आगे है कि जो ट्रांसफर हो गए Chandigarh Administration में ऐसे केस नहीं है, लेकिन सेंटर में है कि एक मिनिस्ट्री से दूसरी मिनिस्ट्री में, एक ऑफिस से दूसरी में Adhoc बोनस उन पे, another within the Government of India और union territory government covered by ad hoc bonus उन पे जहाँ लागू होता है उन पे ऐसी मिनिस्ट्री में ट्रांसफर हो गए क्या, तो वहाँ कहा कि जी वो उसी तरह काउंट किया जाएगा जितने पीरियड में दूसरा बोनस मिला वो पीरियड नहीं काउंट किया जाएगा। या फिर वो कर्मचारी जो ट्रांसफर कहाँ से from a government department organise covered by ad hoc bonus उन वहाँ से ट्रांसफर हो गए हैं कहीं, तो इस प्रकार के ये कहा कि पार्ट टाइम के लिए कहा कि part time employee engaged on nominal fixed payment, जिनको लंप सम अमाउंट दी जाती है, क्या उनको बोनस मिलेगा? कहा नहीं, पार्ट टाइम कर्मचारी को नहीं मिलेगा। आगे whether ad hoc bonus is payable to casual labour for an accounting year in the following cases, जो कैजुअल लेबर है उनको निम्नलिखित हालात में मिलेगी, सर्कमस्टांसेस में मिलेगी। कैसे? Those who have put in specified number of days of work in different offices during each of the 3 year ending with the said accounting year. ऊपर बताया था ना कि 3 साल जहां पे वर्किंग डे 6 हैं उनके 240 दिन मान करके 3 साल के लिए काउंट किया जाएगा और उनकी गणना ऐसे होगी, उन पर लागू होगा। और वो casual labour who were not in work on 31 मार्च 2023, और जो कैजुअल लेबर 31 मार्च 2023 को वर्किंग में नहीं है तो उनके लिए क्या करना होगा? The condition of being in employment on 31 March 2003 as laid down in this order is applicable on regular employment and not to casual labour. ये केवल हाजिर होना या ना होना केवल रेगुलर के लिए है, 31 मार्च का कैजुअल लेबर के लिए नहीं, उनके तो डेज काउंट होंगे क्योंकि वो कैजुअल लेबर है ना। और वो कर्मचारी those who have put in at least specified number of days of work in each of 2 year preceding the accounting year but are short of this limit due to regularization in employment in the said accounting year, कि जिन्होंने 2 साल काम किया है और उसके बाद फिर क्या हो गया, रेगुलर हो गए। इसमें कहा if a casual labour who has been regularized in the accounting year does not fulfill the minimum continuous service of 6 month, फुलफिल नहीं करते इकतीस मार्च 2023 को, and therefore can not be granted benefit as a regular employee. As a regular employee उनको नहीं मिलेगा। उनका जो पिछला पीरियड है, he may be allowed the benefit as for a casual labor provided the period of regular service in the said year if added to the period of work as casual labor work out to at least specified number of days in that counting year. यदि रेगुलर पीरियड उसका इकतीस मार्च तेईस को छह महीने से कम है तो रेगुलर के बेस पर तो उसको नहीं मिलेगा, लेकिन ये जो रेगुलराइजेशन वाला पीरियड है ये उसकी पिछली सर्विस में मान करके और फिर जो कैलकुलेशन बनेगी उसके हिसाब से उसका भुगतान किया जाएगा कैजुअल लेबर का जो रेगुलर हो गए। तो ये कुछ बातें थी जो Adhoc बोनस जो है, ये नॉन प्रोडक्टिविटी Adhoc बोनस जो दिया जा रहा है सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा, Chandigarh Administration के कर्मचारियों पर भी हूबहू लागू हो गया, क्योंकि Chandigarh Administration ने अपने लेटर दिनांक सात ग्यारह दो हजार तेईस के माध्यम से इस सेंट्रल गवर्नमेंट का जो फाइनेंस डिपार्टमेंट का ministry of finance expenditure department का जो ओएम है, ऑफिस मेमोरेंडम सत्रह दस दो हजार तेईस का ये अडॉप्ट कर लिया है। इसलिए सभी कर्मचारियों को नॉन प्रोडक्टिविटी Adhoc बोनस की बधाई साल 2022-23 के लिए।
तो ये देखा दोस्तों आपने कि सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा सेंट्रल गवर्नमेंट एम्प्लॉइज के लिए वित्तीय वर्ष 2022-23 के लिए नॉन प्रोडक्टिविटी लिंक बोनस वर्ष 2022-23 के लिए जो घोषणा की गई थी 17 अक्टूबर 2023 के नोटिफिकेशन के माध्यम से, और उसको Chandigarh Administration के द्वारा अडॉप्ट किया गया 7/11/2023 के लेटर के माध्यम से, जो कि आपने अभी स्क्रीन पर देखा, जिसकी सारी डिटेल आपके साथ मैंने डिस्कस की, उसके बारे में सारा कुछ समझाया। आशा करता हूं आपको बड़े अच्छे ढंग से समझ आया होगा। और यह खुशी की बात है कि Chandigarh Administration के कर्मचारियों को बोनस मिल रहा है इस बार वर्ष 2022-23 के लिए। इसलिए पहले की भांति आप मेरे इस वीडियो को भी अपना समर्थन देना, और यदि मेरा ये वीडियो आपको पसंद आया है तो आप मेरे वीडियो को लाइक और शेयर अवश्य करें दोस्तों। और जो मेरे चैनल से अभी अभी जुड़े हैं, जिन्होंने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी करें दोस्तों। इसके साथ साथ मैं ये भी कहूँगा कि किसी भी सेंट्रल गवर्नमेंट एम्प्लॉय को या Chandigarh Administration के एम्प्लॉय को जिस पर सेंट्रल CivilServiceRules लागू होते हैं, या हरियाणा सरकार के कर्मचारी जिस पर हरियाणा CivilServiceRules लागू होते हैं, सर्विस मैटर से संबंधित कोई भी मामला, कोई भी समस्या, कोई भी प्रश्न हल ना हो रहा हो तो उसके लिए इस वीडियो के बॉटम में नीचे जो मेरे चैनल का ऑफिशियल मोबाइल नंबर दिया जा रहा है, आप मेरे इस ऑफिशियल मोबाइल नंबर पर कांटेक्ट करके अपनी समस्या का समाधान भी करवा सकते हैं। दोस्तों, आशा करता हूं आप इसी तरह मेरे वीडियो को प्यार देंगे। धन्यवाद।